Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा रीजनल रूरल बैंक्स के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो आपको हर समय याद रखने हैं, आपके इंटरव्यू के लिए बहुत ज़रूरी हैं और आपकी जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत ज़रूरी हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, एक सेल StudyIQ पर चल रही है। आने वाले एक हफ्ते में current affairs का जो बैच है ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ का है, लेकिन आपको सिर्फ उन्नीस सौ निन्यानवे मिल जाएगा। आपको ये क्यू आर कोड स्कैन करना है, आपको सारी डिटेल वहाँ पे मिल जाएंगी। इतना ही नहीं, मेरे तीन कोर्सेज और हैं जिन जो आपको सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएंगे, लेकिन अगले सिर्फ तीन से चार दिन। इस पर आपको कोड यूज़ करना है B A four ninety nine, capital में है पूरा, कोई स्पेस नहीं है, B A four ninety nine. ये सेल मेरे banking awareness static, general static और कंप्यूटर अवेयरनेस का जो course है उस पर चल रही है, राइट। और current affairs आपको मिल जाएंगे सिर्फ नाइनटीन नाइन्टी नाइन में। ये क्यू आर कोड स्कैन करिए, सारे कोर्सेज का लिंक है ये। तो इस अनाउंसमेंट के साथ अब मैं आगे स्टार्ट करता हूँ। तो क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपको याद रखनी है रीजनल रूरल बैंक में, जो एब्सोल्युटली मस्ट हैं, राइट। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि भारत में रीजनल रूरल बैंक कितने हैं, तो तैंतालीस हैं। आज की तारीख में लेटेस्ट मैं बता रहा हूँ आरबीआई की वेबसाइट के अनुसार तैंतालीस रीजनल रूरल बैंक इंडिया में हैं। उसके बाद रीजनल रूरल बैंक एक्ट कब आया था, तो ये 1976 में आया था। एक्ट की बात हो रही है। और अगर पूछें कि रीजनल रूरल बैंक भारत में कब खुला था पहला, तो वो 1975 में खुला था। अब आप कहेंगे सर ऐसे कैसे पॉसिबल है कि जो एक्ट है वो बाद में आया और रीजनल रूरल बैंक उससे एक साल पहले खुल गया। ये एक बहुत अच्छा सवाल होता है, इंटरव्यू में भी पूछ सकते हैं आपसे। तो वो इसीलिए क्योंकि जब रीजनल रूरल बैंक खुलने स्टार्ट हुए थे तो एक साथ पाँच खुले थे, एक साथ पाँच खुले थे। उन पाँच में भी जो सबसे पहला था वो था प्रथमा रूरल बैंक, जो मुरादाबाद यूपी में खुला था। उसके बारे में मैं आपको, आपको बाद में बताऊंगा। तो पांच खुले थे, वो कब खुले थे? वो 1975 में खुले थे एक ऑर्डिनेंस के द्वारा, यानी सरकार ने एक ऑर्डिनेंस यानी अध्यादेश पारित किया था, उसके तहत खुले थे। और आप जानते हैं ऑर्डिनेंस को फिर आपको अप्रूव कराना पड़ता है पार्लियामेंट से, तब वो एक्ट बनता है। तो सरकार ने पांच रीजनल रूरल बैंक जब खोले थे स्टार्टिंग में, तो 1975 में खोले थे एक साथ ऑर्डिनेंस पास करके। बाद में फिर एक्ट आया क्योंकि उस ऑर्डिनेंस को फिर सर, सरकार ने संसद से अप्रूव करा लिया था। Is that clear? तो ऑर्डिनेंस कब आया था? 26 सितंबर 1975 को। और जब ऑर्डिनेंस आया तो वो पास हो गया था और फाइनली गांधी जयंती के दिन यानी 2 अक्टूबर 1975 को ये पांच रीजनल रूरल बैंक खुल गए थे। ठीक है, पांच रीजनल रूरल बैंक खुल गए थे और फिर एक्ट आया आरआरबी एक्ट 1976 में। एक क्वेश्चन ये आ सकता है एग्जाम में भी और इंटरव्यू में भी कि जो रीजनल रूरल बैंक इंडिया में खोले गए वो कौन सी कमेटी के कहने पर खोले गए, तो आंसर है एम नरसिम्हा राव कमेटी।
M Narasimha Rao committee, इसके कहने पर ये खोले गए। अंडरस्टूड? चलिए, रीजनल रूरल बैंक को लेकर क्या कोई और भी कमेटी आई? हाँ, 2001 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बनाई थी, V S Vyas committee. V S Vyas committee, वो क्यों? क्योंकि रीजनल रूरल बैंक जो हैं वो काफ़ी नुकसान में थे, लॉस में थे, तो रीजनल रूरल बैंक की वायबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी चेक करने के लिए बनाई थी कि रीजनल रूरल बैंक क्या खुले रहने चाहिए, क्या हम उन्हें कंसोलिडेट कर दें, यानी कि आपस में मर्ज करा दें। और इसी कमेटी के, व्यास कमेटी के कहने पर ही रीजनल रूरल बैंक का कंसोलिडेशन यानी कि मर्जर स्टार्ट हो गया था सन 2005 में। यानी जो रीजनल रूरल बैंक थे बहुत सारे थे पहले, हमने उन, हमें उनकी संख्या कम करनी थी, राइट। तो इस कमेटी के कहने पर ही हमने रीजनल रूरल बैंक्स का जो मर्जर है वो स्टार्ट किया था। तो मर्जर कब हुआ था? मर्जर दो फेजेस में हुआ था, एक 2005 में हुआ था और फिर 2012 में हुआ था, राइट। तो पहले 2005 में हुआ था और फिर 2012 में हुआ था। तो 196 रीजनल रूरल बैंक से हमने उनको मर्ज करा के आपस में, नाइनटीन नाइन्टीज़ की अगर मैं बात करूं तो 196 रीजनल रूरल बैंक थे, उनकी संख्या कम करके हमने 56 कर दी थी। कब तक? 2016 तक। और आज और कम हो गई है, 43 हो गई है। और अगर आपने रिसेंट स्पीचेस सुने हो निर्मला सीतारमन जी के, तो वो कह रही हैं इनका नंबर और कम होगा, लेकिन अभी तो 43 है। एक बात और, रीजनल रूरल बैंक जो होता है उसमें ओनरशिप कितनी होनी चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए रीजनल रूरल बैंक में अब दो चीज़ें आपको याद रखनी है। एक जो कि आप पहले से जानते होंगे कि जो रेशियो होता है ओनरशिप का fifteen is to fifteen is to thirty five, ठीक है। आप इसको कैसे भी लिख सकते हैं, 50 पहले लिख दीजिए, 35 बाद में लिख दीजिए, 15 बाद में लिख दीजिए, वो डिपेंड करता है आप क्या पहले लिख रहे हैं। हमेशा जो सेंट्रल गवर्नमेंट होता है उसका हिस्सा 50% होना चाहिए, 15% किसका होता है? स्टेट गवर्नमेंट का, और 35% होता है स्पॉन्सर बैंक का। किसका होता है 35%? स्पॉन्सर बैंक का। क्या ये स्पॉन्सर बैंक, मेरा इंटरव्यू क्वेश्चन है आपसे, क्या ये स्पॉन्सर बैंक हमेशा सरकारी होगा या ये प्राइवेट भी हो सकता है? तो देखिए 43 में से 42 ऐसे हैं जिनका स्पॉन्सर बैंक सरकारी है। सिर्फ भारत में एक ही रीजनल रूरल बैंक ऐसा है जिसका स्पॉन्सर बैंक प्राइवेट है, और वो है जम्मू कश्मीर ग्रामीण बैंक। क्योंकि जम्मू कश्मीर ग्रामीण बैंक का जो स्पॉन्सर है वो है जम्मू कश्मीर बैंक, और आप जानते हैं जम्मू कश्मीर बैंक एक प्राइवेट बैंक है। समझ में आया आपको जो मैं समझाना चाह रहा हूँ? तो ऐसा जरूरी नहीं है कि स्पॉन्सर बैंक हमेशा सरकारी होगा, आप ये बोल सकते हैं कि नहीं प्राइवेट भी होगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर ग्रामीण बैंक का जो स्पॉन्सर है वो है जे एंड के बैंक, जो कि एक प्राइवेट बैंक है, श्रीनगर में हेडक्वार्टर्ड है। Is that understood? और ये रेशियो जो भी पूछा जाए उस हिसाब से, फॉर एग्जाम्पल आप ऐसे भी लिख सकते हैं fifteen is to thirty five is to fifty, लेकिन फिर 50 आपको सेंट्रल गवर्नमेंट बाद में लिखना पड़ेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट का शेयर 50%, स्टेट गवर्नमेंट का शेयर 15% और स्पॉन्सर बैंक का जो शेयर है वो 35%।
इसमें लेकिन एक और इंपॉर्टेंट आरबीआई की गाइडलाइन आई थी, अगर मैं ओनरशिप की बात करूँ तो वो क्या थी? आरबीआई ने एक 2014 में एक बात कही जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, ये 15 15 35 इसके साथ एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम ये है कि हमें अगर मान लो पैसा उठाना हो, पैसों की कमी रहती है रीजनल रूरल बैंक में, तो हम दूसरे सोर्सेज से कैसे उठाएँ फिर? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा आप दूसरे सोर्सेज से, मान लो आप किसी प्राइवेट कंपनी से पैसा लेना चाहते हो, आप किसी महारत्न कंपनी से लगवाना चाहते हो, आप किसी फॉरेन इंस्टीट्यूशन से लगवाना चाहते हो, आपको पैसा रेज करना पड़ेगा, राइट? तो रीजनल रूरल बैंक अगर आप इतने स्ट्रिक्ट हो जाओगे कि 50% सेंट्रल गवर्नमेंट, 15% स्टेट गवर्नमेंट, 35% स्पॉन्सर बैंक, तो आप दूसरे सोर्सेज से पैसा कैसे रेज करोगे? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिलैक्सेशन दे दिया था और वो रिलैक्सेशन आपको समझना पड़ेगा। वो क्या है? रीजनल रूरल बैंक ने कहा था, ये 2014 में अमेंडमेंट आया था आरआरबी एक्ट में, उसमें कहा था, उसमें ये कहा आरबीआई ने, आप चाहो तो पैसा रेज कर सकते हो, लेकिन ये ध्यान रहे कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्पॉन्सर बैंक का शेयर दोनों मिला के 51% से कम नहीं होना चाहिए। मैं रिपीट करता हूं, सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि जब वो कहीं प्राइवेट से या कहीं से भी पैसा उठाएंगे तो ऑब्वियसली उनकी शेयर होल्डिंग कम होगी, है ना। मान लो हो सकता है वो जनता से पैसा उठा लें बॉन्ड इशू करके, कई तरह से पैसा उठा सकते हैं वो, लेकिन ये ध्यान रहे कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्पॉन्सर बैंक की मिला के जो शेयर होल्डिंग है ना, वो कभी भी 51% से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये आरबीआई ने एक रिलैक्सेशन दिया था थोड़ा सा, ये आपको ध्यान रखना है हमेशा, राइट। और स्टेट गवर्नमेंट की तो 15% रहनी ही चाहिए। हालांकि आरबीआई ने यह भी कहा था अगर आप स्टेट गवर्नमेंट की 15% से कम करना चाहते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन ले लीजिए पहले, तब आप चाहें तो स्टेट गवर्नमेंट की भी 15% से कम कर सकते हैं। तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, बारीकियां हैं जो जिनमें फंसाया जा सकता है, राइट, कि क्या स्पॉन्सर बैंक हमेशा सरकारी होगा। इस क्वेश्चन का आंसर मैंने देखा बच्चे नहीं दे पाते, राइट, स्पॉन्सर बैंक के बारे में। फिर कितने स्पॉन्सर बैंक हैं ये भी पूछ सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा आरआरबी स्टैटिस्टिक्स के वीडियो में। याद रखिए मेरा एक बहुत ही स्पेशल वीडियो आने वाला है आरआरबी स्टैटिस्टिक्स, उसमें मैं आपको रीजनल रूरल बैंक के सारे के सारे जो स्टैटिस्टिक्स है ना वो बताऊंगा कि पिछले फाइनेंशियल ईयर 23 में भारत में रीजनल रूरल बैंक जो हैं उनकी क्या स्थिति थी, वो मैं आपको बताऊंगा। एक और क्वेश्चन जो बच्चे आंसर नहीं कर पाते हैं कि आरआरबी को रेगुलेट कौन करता है। अब इसमें क्या होता है ना, 50% बच्चे आंसर करते हैं आरबीआई और 50% बच्चे आंसर करते हैं नाबार्ड। अब उन्हें हमेशा कंफ्यूजन रहती है कि सर इसका आंसर बताइए हमें। देखो बड़ा आसान है, भारत में कोई भी बैंक है ना, आप ये समझ लो, अगर बैंक वर्ड है तो उसको रेगुलेट हमेशा आरबीआई करेगा, खत्म बात वहीं पे। अगर आपसे इंटरव्यू में पूछ लें RRBs को रेगुलेट कौन करता है, तो आंसर है आरबीआई। आरबीआई के पास ही बस वो ताकत है। आपने सुना तो है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट, सुना है ना बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट। तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट क्या कहती है, कौन करेगा बैंक्स को?
Banking regulation act of 1949। क्या कहती है banking regulation act? Banking regulation act ये कहती है कि बैंकों को आरबीआई रेगुलेट करेगा। तो फिर इस क्वेश्चन का आंसर अलग क्यों है? ये भी तो बैंक ही है और रीजनल रूरल बैंक भी तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है, तो इसका आंसर अलग क्यों है? कंफ्यूजन ये होती है कि रीजनल रूरल बैंक को सुपरवाइज करता है नाबार्ड। अब, अब इसका मतलब क्या होता है? सुपरवाइज का मतलब क्या होता है? देखो, रेगुलेट मतलब ये होता है, for example regional rural bank में कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो कितना होना चाहिए? 9%। किसी भी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक की तरह 9%। ये कौन बताएगा? आरबीआई बताएगा। ये रेगुलेश-, रेगुलेशन है, ये रूल्स एंड रेगुलेशन। तो रेगुलेट हमेशा आरबीआई करेगा, रूल्स एंड रेगुलेशन आरबीआई बनाएगा, लेकिन सुपरवाइज करता है नाबार्ड। सुपरवाइज का मतलब ये होता है इंस्पेक्शन करना समय समय पे, वो कैसा काम कर रहा है उस पर नजर रखना। तो दो तरह का सुपरविजन होता है, एक ऑन साइट और एक ऑफ साइट। ऑन साइट मतलब नाबार्ड के अफसर कभी भी आके रीजनल रूरल बैंक में इंक्वायरी कर सकते हैं। मान लो आप रीजनल रूरल बैंक में बैठे हो, मैनेजर हो, नाबार्ड के अधिकारी आ जाएंगे, हाँ जी अपने सारे डॉक्यूमेंट निकालो हमें चेक करने हैं, वो है on site supervision. On site मतलब वहां पे बैंक के अंदर जाओ और पूरी जांच करो। एक होता है off site supervision. Off site मतलब ये होता है कि आप डिजिटली या डिस्टेंस से, आपको वहां जाने की जरूरत नहीं है, आप उनसे उनके डॉक्यूमेंट वगैरह मंगा लो नाबार्ड के हेडक्वार्टर वगैरह में, वहां पे फिर देखो कि कैसे क्या कागज़ वगैरह है, उसको बोलते हैं ऑफ साइट सुपरविजन। तो ये एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया अब आपको। RRBs को रेगुलेट तो आरबीआई ही करेगा, लेकिन सुपरवाइज करता है नाबार्ड। सो ये भी कोई आसान क्वेश्चन नहीं है इंटरव्यू में। बहुत मैंने देखा है कि, अ, बच्चे जो हैं इसमें कंफ्यूज रह, कंफ्यूज हो जाते हैं। फिर उसके बाद रीजनल रूरल बैंक जो होते हैं, क्या वो एनआरआई से डिपॉजिट ले सकते हैं? आरबीआई ने 2007 में, ध्यान से सुनिए इस बात को, आरबीआई ने 2007 में रीजनल रूरल बैंक को अलाउ कर दिया था, यस, कि वो फॉरेन करेंसी में डिपॉजिट ले सकते हैं एनआरआई से, लेकिन वो एनआरआई से ले सकते हैं और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन से ले सकते हैं। अगर मान लो कोई विदेशी व्यक्ति है, मान लो कोई कनाडा का नागरिक है या मान लो कोई ब्रिटेन का नागरिक है, वहीं का कोई, अ, फॉरेनर है, अगर वो रीजनल रूरल बैंक में फॉरेन करेंसी में अपने डिपॉजिट करना चाहे तो नहीं कर सकता। हाँ, एनआरआई कर सकते हैं और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन कर सकते हैं। ठीक है, 5 जुलाई 2007 को आरबीआई ने ये कहा था, ये एम्पावरमेंट थोड़ा सा उनको दिया था। फिर रीजनल रूरल बैंक जो होते हैं, ये पहला कौन सा खुला था? ये बात नाम ही है प्रथमा, प्रथम मतलब ही होता है पहला, प्रथमा बैंक। और प्रथमा बैंक का ऑथोराइज कैपिटल कितना था? 5 करोड़। ये एमसीक्यू आ चुका है एग्जाम में, 5 करोड़ के ऑथोराइज कैपिटल से खुला था ये। प्रथमा बैंक का स्पॉन्सर बैंक कौन सा था? Syndicate bank.
सिंडिकेट बैंक यूपी में है ये, कहाँ पे? मुरादाबाद में। अंडरस्टूड? जो मैंने आपको बताया ना ऑर्डिनेंस आया था तो पाँच खुले थे आरआरबी शुरू में, वो पाँच कौन से थे? प्रथमा बैंक, गोरखपुर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, हरियाणा कृषि ग्रामीण बैंक, गौर ग्रामीण बैंक और नागपुर, जयपुर नागपुर आंचलिक ग्रामीण बैंक, ये पाँच खुले थे। और पहला रीजनल रूरल बैंक कौन सा था जो पूर्वी भारत में खुला था? बंगाल में खुला था, गौर ग्रामीण बैंक। ये एमसीक्यू भी आ चुका है। गौर ग्रामीण बैंक पहला था जो पूर्वी भारत में, बंगाल में खुला था ये, और ये उन्हीं पाँच में से एक था। समझ में आया आपको? अच्छा, जिस समय भारत में रीजनल रूरल बैंक खुले थे उस समय भारत का आरबीआई का गवर्नर कौन था? अब आपको पता है आरआर रीजनल रूरल बैंक कब खुले थे? ऑर्डिनेंस के थ्रू 1975 में खुले थे। तो 1975 से लेके और 1977 तक आरबीआई के गवर्नर थे के आर पुरी। के आर पुरी उस समय प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी वैसे भी देखिए 1975 से 77 तक आपको पता ही इमरजेंसी लगी हुई थी, है ना। और उस समय फाइनेंस मिनिस्टर कौन था भारत का? फाइनेंस मिनिस्टर थे चिदम्बरम सुब्रमण्यम। चिदम्बरम सुब्रमण्यम उस समय जब रीजनल रूरल बैंक खुले थे भारत में तो फाइनेंस मिनिस्टर थे Chidambaram Subramaniam. Is that clear? Regional rural bank इतने नुकसान में जा रहे हैं, जब भी कोई बैंक नुकसान में बहुत ज़्यादा चला जाता है सरकार क्या करती है? कोशिश करती है बचाने की, यानी रिकैपिटलाइज करने की, पुनर्पूंजीकरण, उसमें सरकार पैसा डालती है जिससे वो अपने बेजल थ्री नॉर्म्स वगैरह कंप्लाइंट हो सकें। तो कौन सी कमेटी ने कहा था कि भारत में जो रीजनल रूरल बैंक हैं उनको रिकैपिटलाइज करो? यह कहा था के सी चक्रवर्ती कमेटी ने। के सी चक्रवर्ती कमेटी ने कहा था कि जो भारत के रीजनल रूरल बैंक हैं आप उन्हें क्या करो, रिकैपिटलाइज करो। अंडरस्टूड? फिर रीजनल रूरल बैंक में आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि जो ऑथोराइज कैपिटल है वो कितना है। देखो पहले एक समय था जब ऑथोराइज कैपिटल पाँच करोड़ था। 1976 में जो एक्ट आया था ना, आरआरबी एक्ट पहली बार, तब ऑथोराइज कैपिटल पाँच करोड़ था और ये कहा था किसी भी हालत में 25 लाख से नीचे नहीं जाना चाहिए। लेकिन बाद में उसको बढ़ा के जो है मिनिमम वाले को, मिनिमम वैसे तो पाँच करोड़ था, मिनिमम की बात अगर मैं कहूँ तो 25 लाख था मिनिमम, फिर एक करोड़ किया, मिनिमम जो ऑथोराइज कैपिटल है वो एक करोड़ कर दिया था 1976 वाले एक्ट में जब बाद में अमेंडमेंट हुआ था, राइट। और ऑथो-, टोटल ऑथोराइज कैपिटल मिनिमम की बात करें तो एक करोड़ और टोटल ऑथोराइज कैपिटल पाँच करोड़ से बढ़ा के 2000 करोड़ कर दिया गया था। कब किया था ये? 2015 में जो अमेंडमेंट एक्ट आया था, 2015 में जो अमेंडमेंट एक्ट आया था। तो अगर मैं आज बात करूँ सिंपल शब्दों में कि आरआरबी का ऑथोराइज कैपिटल कितना है तो आप बोलेंगे 2000 करोड़। मिनिमम ऑथोराइज कैपिटल कितना है तो आंसर है 1 करोड़। 1 करोड़ से कम नहीं हो सकता आरआरबी का ऑथोराइज कैपिटल, और वैसे 2000 करोड़ ऑथोराइज कैपिटल है। अंडरस्टूड? रीजनल रूरल बैंक खोले क्यों गए थे? तो उसमें तो वही सब आपको बोलना है कि स्मॉल और मार्जिनल फार्मर्स को क्रेडिट देने के लिए, क्योंकि जो हमारे शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है वो कहाँ स्मॉल और मार्जिनल फार्मर उनके लिए सोचते हैं, उनका तो प्रॉफिटेबिलिटी ही ज़्यादातर मोटिव रहता है। एग्रीकल्चर लेबरर हैं, छोटे एंटरप्रेन्योर हैं, एमएसएमई वगैरह चलाने वाले लोग हैं, मेनली एग्रीकल्चर के लिए था, किसानों के लिए था, राइट। और भारत में कौन सा ऐसा बैंक है जो सबसे ज़्यादा रीजनल रूरल बैंक्स को स्पॉन्सर करता है? तो आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। चौदह रीजनल रूरल बैंक ऐसे हैं जिनका स्पॉन्सर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि जो नाबार्ड है, हमने देखा कि वो रीजनल रूरल बैंक को क्या करता है, सुपरवाइज करता है। इसके लिए वो कौन सा पोर्टल यूज करता है? नाबार्ड कौन से पोर्टल का इस्तेमाल करता है, कौन सी वेबसाइट का इस्तेमाल करता है रीजनल रूरल बैंक को सुपरवाइज करने के लिए? तो दो पोर्टल हैं, एक नया बना है जिसका नाम है आर आर बी दर्पण पोर्टल। इसको आप इंग्लिश में भी लिख देता हूं क्योंकि साउथ इंडिया से भी लोग जुड़ रहे हैं, आर आर बी दर्पण पोर्टल। और दूसरा पोर्टल है ensure portal, E N S U R E. दो पोर्टल यूज करता है नाबार्ड आर आर बीज को सुपरवाइज करने के लिए, एक है एंश्योर पोर्टल और एक है आर आर बी दर्पण। एंश्योर पुराना है, आर आर बी दर्पण नया है। आर आर बी दर्पण फाइनेंशियल ईयर तेईस में ही बना है, एकदम ब्रांड न्यू। चलिए क्वेश्चन बताइए, भारत में बारह सरकारी बैंक हैं, ये तो आप जानते होंगे अब तक। बारह सरकारी बैंक है ना, S B I, P N B, bank of Baroda, बहुत बारह हैं, ठीक है। क्या बारह के बारह सरकारी बैंक स्पॉन्सर हैं किसी ना किसी आरआरबी के? या कोई ऐसा भारत में सरकारी बैंक है जो किसी भी रीजनल रूरल बैंक को स्पॉन्सर नहीं करता? तो बारह में से बस एक है और वो है Punjab and Sind bank. Punjab and Sind bank इन बारह में एकमात्र सरकारी बैंक ऐसा है जो इंडिया में किसी भी रीजनल रूरल बैंक को स्पॉन्सर नहीं करता। Is that understood? ये बारीकियां हैं, राइट? ये आपको आसानी से नहीं मिलेगा ये सब। दूसरी बात ये, क्या भारत का कोई ऐसा राज्य है जहां पे रीजनल रूरल बैंक नहीं है? सिर्फ दो राज्य हैं, गोवा और सिक्किम। जो नाबार्ड की लेटेस्ट रिपोर्ट है फाइनेंशियल ईयर तेईस की, उसके हिसाब से सिर्फ गोवा और सिक्किम भारत के दो ऐसे राज्य हैं जहां पे कोई भी रीजनल रूरल बैंक नहीं है। अंडरस्टूड? तो इस पे हम ज़रूर आगे बढ़ेंगे आने वाले वीडियोस में। मैं आपको बता दूं, आरआरबी स्टैटिस्टिक्स का एक सुपर इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लेकर आऊँगा, उसको जरूर देखना। और अगर आप सच में क्वालिटी पसंद करते हैं, अगर आपको एक सर्टेन लेवल पे पढ़ाई करने की आदत है, तो मेरा current affairs कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। अभी हैवी डिस्काउंट चल रहा है अगले कुछ दिन, सत्ताईस सौ रुपये का बैच है एक साल के लिए, लेकिन आप इसको सिर्फ उन्नीस सौ निन्यानवे में ले सकते हैं। ये क्यू आर कोड आपको स्कैन करना है। और जो बाकी कोर्सेज हैं मेरे, जैसे बैंकिंग अवेयरनेस स्टैटिक या कंप्यूटर अवेयरनेस या फिर जनरल स्टैटिक अवेयरनेस, वो सिर्फ आपको फोर नाइन्टी नाइन में मिल जाएंगे अगले कुछ दिनों के लिए। आपको कोड यूज़ करना है B A four nine nine, B A four nine nine, ठीक है। तो इसी के साथ मैं आपको मिलता हूं एक और, अ, इंपॉर्टेंट वीडियो में। इंतजार करिए, मेरा वीडियो कल आएगा, R R B statistics, very important for your interview and very important for, for your general banking exams. Take care.